What's up everybody and welcome to AutoGrip. आप सभी जानते हैं कि गाड़ी के दरवाज़ों में कुछ शीट्स लगाई जाती हैं जिसको sound damping sheet या फिर नॉइस रिडक्शन शीट कहा जाता है, जो कि करती हैं कि बाहर का जो शोर होता है वो दरवाजे के थ्रू अंदर नहीं आता, आपकी एसी की कूलिंग पे भी थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है और एक तरीके से आप शोर से बच जाते हैं। तो यहाँ पे इन दरवाज़ों पर आपको शीट नज़र आ रही होंगी। असल में ये वो शीट है जो कि आपको लगी हुई नज़र आ रही होगी, ये थोड़ी सी शीट है, बाकी पूरी शीट जो है मैंने उसमें निकाल दी है क्योंकि ये शीट जो है 1995 की है और ये अभी तक लगी हुई है। और इसमें जितना सोल्यूशन था ये जो आप देख सकें ये सब, ये सारा गंदा हुआ है, चिपक रहा है अभी तक। तो ये सब मैं इसको साफ़ करना है और उसके बाद ये कि मैं शीट्स दूसरी लगाऊंगा और आपको दिखाऊंगा कि आप एक सस्ते बजट में आप किस तरह शीट लगा सकते हैं, क्योंकि जो ब्रांडेड शीट्स आती हैं जो sound damping वगैरह के लिए इस्तेमाल की जाती हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होती हैं। तो फ़र्क ये है कि जो ब्रांडेड शीट हैं अगर वो आप इस्तेमाल करते हैं तो फॉर एग्जांपल अगर वो सेवेंटी परसेंट नॉइज़ रिड्यूस करी हैं तो जो अनब्रांडेड या लोकल शीट जो है, जो वो शीट जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो तकरीबन फिफ्टी परसेंट रिड्यूस करेंगे नॉइस। और होना ही चाहिए कि आपकी जितनी डबल साइड, ये जो आप देख रहे हैं ये जो सोल्यूशन जो है ये या तो honda ने लगा के दिया होगा, बट मुझे नहीं लगता है कि honda का होगा, बट ये किसी ने शायद बाहर से करवाया है ये काम, क्योंकि इस तरह इतने गंदगी से जो ये लगा हुआ है ये बाहर के मैकेनिक ही करते हैं, जबकि कंपनी आप जानते हैं एक्सीडेंट पर प्रॉपर एक्सीडेंट लगा के देती हैं। तो करना ही है कि दरवाजे को पूरा साफ़ करना है, जितनी भी ये सारी गंद है ये सब साफ़ होगी। इसके बाद ये वायरिंग वगैरह ये इसकी बिल्कुल सही है, तो वायरिंग में या तो प्रोटेक्टर लगा दूंगा मैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे अब इस हिसाब से यहाँ पे डबल साइड टेप आते हैं बहुत सारे किस्म के, अब जिस टाइप का चाहें आप इस्तेमाल कर लें। तो शीट के हिसाब से आपने जितने भी ऊपर आपका डोर पैनल की साइड है यहाँ पे आपने शीट वो लगाना है डबल साइड टेप, देन एक बीच में देना है जिस तरह ये लगा हुआ है। और एक गलती जो लोग करते हैं sound damping sheet लगाते हुए वो ये कि जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे होल आपको दिख रहे होंगे, ये वाला होल है, ये होल है, और ये साइड पे जो पैनल के जहाँ फिक्स होते हैं ये होल्स हैं। अब लोग करते हैं कि शीट लगा देते हैं और बाद में उनको ख्याल नहीं रहता कि जब वो उसके बाद जब पैनल लगाते हैं और उस पर धक्का देते हैं तो शीट या तो जगह से हट जाती है या बिल्कुल ही ख़राब हो जाती हैं। तो करना ये है कि आप शीट पूरी लगा लें और एक, एक शार्प ब्लेड से जितने भी होल वाले साइड हैं वो शीट में के हिसाब से आप काट लें, ताकि जब आप डोर का पैनल फिक्स करें तो वो जगह ख़राब ना हो। तो मैं आगे आपको दिखाता हूँ कि इस शीट का क्या हाल हुआ हुआ है। ये शीट एक्चुअली मैंने निकाल के घर में रख दी थी, तो मैं आगे दिखाता हूँ कि ये शीट का क्या हाल है और कौन सी शीट मैं लगाऊंगा इसके बाद। तो ये वो शीट्स हैं जो कि sound damping के लिए इस्तेमाल होती हैं। ये एक्चुअली आप इसके हाल देख सकते हैं, ये 1995 की शीट्स हैं जो अभी तक लगी हुई हैं, लेकिन इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं अगर थोड़ी सी हैवी शीट है ये। और इसमें जो सोल्यूशन होता है ये वो ग्रीस है जो कि आपके डोर्स वगैरह में अक्सर जो मैकेनिक्स वगैरह या जो दरवाजे काम करते हैं वो लगा देते हैं। तो ये हाल होता है असल में ग्रीस लगाने से, तो इसलिए मना किया जाता है ग्रीस ज़्यादा इस्तेमाल करने को। तो इसमें मिट्टी रस्ट तकरीबन ये चीज़ ख़त्म, बिल्कुल ही बेकार हो चुकी है। तो अब करना ये है कि अब दूसरी जो sound damping sheets आती हैं, जिस तरह एक maximus एक कंपनी है और इस तरह और भी कंपनी है जो कि sound damping sheet बनाती हैं या नॉइज़ रिडक्शन शीट जिसको आप कह लें, तो वो वो असल में काफ़ी एक्सपेंसिव होती हैं। वो अराउंड अगर फॉर एग्जांपल अगर आप बाहर से आप नॉर्मली शीट ख़रीदते हैं जो कि वो शीट जो कि नॉर्मली खाना रैप करने के काम आती हैं या फिर प्लास्टिक आपके जो जैसे बैग वगैरह बनते हैं, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस फ़र्क ये होना चाहिए कि वो क्वालिटी इस टाइप की होनी चाहिए, थोड़ी हैवी। वरना अगर आप ये ब्रांडेड ख़रीदते हैं maximus वगैरह की या और कंपनीज़ की तो वो तकरीबन ढाई से तीन हज़ार रुपये की आपको शीट्स पड़ेंगी चारों दरवाज़ों के लिए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि मैं सस्ती वाली शीट्स ख़रीदा हूँ जो कि मुझे one fifty to two hundred rupees तक की मिलेगी और उसको मैं उस हिसाब से काट के उसमें डबल साइड टेप लगा के मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह फिक्स किया जाता है। तो ये वो शीट्स हैं जिससे जो कि बाहर के जो शोर होता है वो रोकती हैं दरवाजे से अंदर आने में। ये शीट आपको सुजुकी कल्टस वगैरह में मिलती है, लेकिन मेरे पास जो कल्टस थी उसमें शीट इतनी हल्की थी कि वो बिल्कुल कुछ टाइम में ख़त्म हो गई थी, जबकि नाइनटीन नाइन्टी फाइव की शीट है। तो ये कि मैं अब आगे आपको दिखाता हूँ कि शीट किस तरह लगाई जाती है, कौन सी शीट मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। ओके, ये वो शीट है जो कि मैं इस्तेमाल करने जा रहा हूँ एज अ साउंड डैम्पर। उससे पहले जो शीट थी वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। अब इसमें कुछ चीज़ें जो आप लगाने में आपको ज़रूरत पड़ेगी, वो आप चाहें तो ग्लू गन इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप डबल साइडेड टेप इस्तेमाल कर लें। ये बिल्कुल थिन क्वालिटी का है, मतलब बिल्कुल पतला है ये, तो ये बिल्कुल बेहतर रहता है। वरना जो डबल साइड टेप जो मतलब जो थोड़े थिक आते हैं उनका ये हाल हो जाता है कुछ टाइम बाद। ये आप देख रहे हैं डबल साइड टेप है जो कि मेल्ट हो चुका है। और लोग एक जो गलती करते हैं वो करते हैं कि वो इस टाइप के ट्रांसपेरेंट स्कॉच टेप जो होते हैं वो इस्तेमाल कर लेते हैं। अब स्कॉच टेप शुरू में तो बिल्कुल सही रहता है, बट जिस तरह आपने देखा था कि इसमें कितना ज़्यादा ग्रीस था, तो स्कॉच टेप कभी भी ऑयल या ग्रीस वाली सरफेस पे काम नहीं करता, तो ये गलती ना करिएगा। इसके इससे बेहतर है कि आप ये डबल साइडेड टेप ले लें। ये मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला था और काफ़ी सारा होता है, तकरीबन पूरी शीट तो लग जाएगी इससे। और आपको ज़्यादा मजबूती चाहिए तो आप, अगर आपके पास पावर आउटलेट है बाहर, तो आप ग्लू गन यूज़ कर सकते हैं, सिलिकॉन यूज़ कर सकते हैं, यू एच यू की ग्लू आती है या किसी और किस्म की ग्लू इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी ग्लू जिससे आपका पेंट ख़राब ना हो या जो रिलायबल हो। तो ये मैं इंस्टॉल करता हूँ गाड़ी में और आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से जो डबल साइड टेप है वो आप इस तरह पूरे पैनल के हिसाब से आप लगा लें। अच्छा, डबल साइड टेप ये ख़त्म हो गया तो मैं अभी दोबारा लेकर आऊँगा। तो ये पूरा जो बॉर्डर है इस पर लगेगा, सेंटर में लगेगा काफ़ी सारी जगह पे। जैसे ये साइड है इसमें पूरा आप कवर कर लें, ये पूरी लाइन जा रही है जिस तरह कंपनी ने लगा के दिया था, सेम इस तरह कर लें ताकि शीट जो है आपकी निकले नहीं। और ये काफ़ी अच्छी तरह स्टक होता है और इस पर जो वाइट जो टेप आप देख रहे हैं ये हट जाता है एक्चुअली, ये हटेगा तो डबल साइड बन जाएगा ये ना। और दूसरा आप देख रहे हैं कि इस पर थोड़ी मिट्टी वगैरह है, बट ये टेप बिल्कुल सही चिपका है, जबकि अगर स्कॉच टेप आप लगाते हैं तो वो निकल जाता है। तो आप या तो ग्लू यूज़ करें या फिर ये डबल साइड टेप यूज़ करें जो कि काफ़ी इनएक्सपेंसिव है। और इसके बाद जो है हम इस वाइट स्ट्रिप को हटाएंगे और देन इस पर आप शीट जो है प्लेस करेंगे इस होल के हिसाब से। इस तरह पूरे डोर पे जो है आपका डबल साइड टेप है वो इस तरह लग जाएगा। कुछ टेप जो है मैंने उसी सीलेंट पर लगा दिया था तो थोड़ा मजबूत हो गया वो। अब ये जो इस पर वाइट कलर का आप देख रहे हैं ये इसको हटाना है, देन अपने अपनी शीट काटनी है और इसके साथ पे यहाँ पर प्लेस करना है।
तो उसके हिसाब से आप सारे जितने भी होल्स हैं आपके, उसके हिसाब से आप इसमें सुराख कर लें और इस रॉड के लिए भी एक पंच कर लें ताकि बाद में आपको परेशानी ना हो। और देन अपनी शीट्स पे लगा दें तो मैं आपको आके लगा के दिखाता हूँ। शीट जो मेरी इंस्टॉल हो चुकी है पूरी, कुछ जगह पर मुझे टेप का इस्तेमाल करना पड़ गया था जहाँ पे आ, मिट्टी नहीं थी, बाकी जगह पे डबल साइड टेप लगा था और ये पूरे दरवाज़े पे लग चुकी है। उसके बाद आप एक नाइफ़ ले लें और इसको ख़याल से जितने भी आपके जो होल्स हैं इनमें आप सुराख कर दें ताकि आप जब स्क्रू वगैरह लगाएं तो ये शीट ख़राब ना हो। तो इस तरह आप शीट लगा सकते हैं अपने दरवाज़े में। देन इसके बाद आप चीज़ें वापस लगा दें जो आपके हैंडल वगैरह हैं ताकि शीट जो अपनी जगह पर टिक जाए। देन इसके बाद हम पैनल लगाएंगे और ये हमारा काम जो है मुकम्मल हो जाएगा। तो मैं पैनल लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। आप लोगों को देना चाहूँगा कि आपके जितने भी डोर हैंडल जो दरवाजे में लगते हैं इसको आप एक दफ़ा पेंट कर लिया करें, क्योंकि ये रस्टेड था तो मैंने इसके रस्ट फ्री करके इस पर मैंने पेंट कर लिया। और जो स्क्रूज होते हैं आपके, ये अगर आप ख़राब लग रहे हैं तो उसको आप चेंज कर लें, क्योंकि अगर स्क्रू का फेस ख़राब हो जाता है तो खुलने में काफ़ी परेशानी करते हैं ये। तो इसको लगाने के बाद मेरी शीट है ये एक जगह एक जगह पर टिक गई है। देन हम चीज़ें बाकी इंस्टॉल करते हैं इसके डोर हैंडल और ये, और उसके बाद मैं पैनल वगैरह तमाम चीज़ें लगा के आपको मैं दिखाता हूँ। ओके, sound damping sheet जो है वो लग चुकी है और दरवाजे की जितनी चीज़ें थी वो भी वापस फिक्स हो चुकी हैं। ये लॉक थोड़ा मसला कर रहा था तो मुझे एक वॉशर लगाना पड़ गया यहाँ पे, और ये अब सारी चीज़ें वर्किंग में। और अभी स्विच ऑफ है तो पावर विंडोज़ आपको चेक नहीं करवा सकता। बाकी डोर थोड़ा सा गंदा हो रहा है, इस पर पॉलिश करनी है। तो इस तरह जो है अपनी गाड़ी में सिंपली sound damping sheet जो है इंस्टॉल कर सकते हैं ताकि एक बाहर की जो रिडक्शन नॉइस है वो कम हो सके, दरवाजे में ज़्यादा मिट्टी ना आ सके और आपकी एसी की कूलिंग कुछ उन्नीस बीस बेहतर हो सके। तो अगर ये आपको कंटेंट हेल्पफुल लगता है तो give me a thumbs up and consider subscribing my channel. तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।